हेलो फ्रेंड्स, Wealth Creation के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त मनीष। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप stock market में अगर काम करते हैं तो आप अपना income tax कैसे बचा सकते हैं। stock market में आपने काम किया, अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है, आप चाहते हैं कि मेरा प्रॉफिट कम जाए यानी कि मेरा income tax बच जाए, तो उसके आसान क्या तरीके हैं वही इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए आइए दोस्तों शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि income tax किस हिसाब से लगता है stock market के अंदर। दो तरीके के कैपिटल गेन होते हैं, एक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और एक शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। पहला होता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, यानी कि अगर आपने कोई भी शेयर को ख़रीदा, वो आप एक साल के बाद बेचते हैं तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में आएगा। अगर वही कोई शेयर अगर आपने ख़रीदा, वो आप एक साल से पहले बेच देते हैं तो वहाँ शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगेगा। और इंटरडे की इनकम भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आती है, जो स्पेकुलेशन इनकम होती है वो भी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आती है। तो आइए अब मैं आपको बताता हूँ इस पर टैक्स कैसे लगता है। अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है आपका तो उस पर दस परसेंट का income tax है, यानी कि अगर आपने कोई शेयर लिया वो आप एक साल के बाद बेचते हैं, यानी कि आज आपने लिया, एक साल के बाद अगर आप उस शेयर को बेचेंगे, तीन सौ पैंसठ दिन के बाद अगर आप उस शेयर को बेचेंगे तो उस पर दस परसेंट का income tax है। वहीं अगर एक साल पहले आपने उस शेयर को बेच दिया जो आपने शेयर लिया है तीन सौ पैंसठ दिन से पहले, तो उस पर पंद्रह परसेंट का income tax लगेगा। तो हम पहले बात करते हैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के अंदर एक लाख तक टैक्स जो है एग्जम्प्टेड है, यानी कि अगर आपने share market में पैसा लगाया, अगर आपको आपने शेयर तीन सौ पैंसठ दिन तक होल्ड किया, एक साल के बाद बेचा, तो मान लीजिए अगर आपको दो लाख का प्रॉफिट हो रहा है तो उसमें एक लाख तक तो कोई टैक्स नहीं है, एक लाख तक तो एग्जम्प्टेड है, यानी कि आपको दो लाख का प्रॉफिट हो रहा है तो उसमें एक लाख पे आपको income tax देने की जरूरत नहीं है। दूसरा जो एक लाख है दस परसेंट का income tax जाएगा, यानी कि दस हज़ार का income tax जाएगा। तो अब इसके अंदर टैक्स बचाने का क्या तरीका है? टैक्स बचाने का ये तरीका है कि अगर मान लीजिए लॉन्ग टर्म कैपिटल में गेन में अगर आपकी कोई पोजीशन पड़ी है, यानी कि कोई आपके पास ऐसा शेयर पड़ा है जो आपने तीन सौ पैंसठ दिन से पहले लिया था, उसके अंदर अगर आपको नुकसान हो रहा है तो आप उसको बेच दीजिए। तो अगर आप उस शेयर को बेच देंगे तो आपका टैक्स बच जाएगा। वो कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको दो लाख का प्रॉफिट हो रहा है, एक लाख तक तो टैक्स एग्जम्प्टेड है, एक लाख तक तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर मान लीजिए आपने कोई पोजीशन बेची, मान लीजिए कोई शेयर आपने पहले ले रखा था एक साल से पहले या दो साल से पहले, उसके अंदर अगर आपको लॉस हो रहा है, मान लीजिए उसके अंदर आपको पचास हज़ार का लॉस हो रहा है, तो अगर आप उसको बेच देते हैं तो वहीं आपका टैक्स लगेगा पचास हज़ार पे लगेगा, यानी कि अब आपकी total income long term capital gain की इनकम हो गई डेढ़ लाख, एक लाख तक तो कोई टैक्स नहीं है, यानी कि पचास हज़ार के ऊपर आपका income tax लगेगा। इस तरीके से आपने सीधा अपना पाँच हज़ार रुपये का income tax बचा लिया। अब जो शेयर आपने बेचा है उसको आप दोबारा अगले दिन खरीद लीजिए। जैसे आज आपने वो शेयर बेचा long term capital gain tax को बचाने के लिए, तो अगले दिन उस शेयर को आप खरीद लीजिए। अब उस शेयर को एक साल तक होल्ड करके रखिए। तो यहाँ मेरा कहने का मतलब ये है, मान लीजिए अगर आपने किसी शेयर को सौ रुपये पे लिया हुआ है और वो अस्सी रुपये आ गया, तो आपने अस्सी रुपये पे उसको बेच दिया, तो यहाँ पे आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो टैक्स है, जो आपका दो लाख का प्रॉफिट हुआ था, वो सीधा सीधा एडजस्ट हो जाएगा।
अब आपने उस शेयर को अगले दिन अस्सी रुपये में ख़रीद लिया और एक साल के बाद अगर आप उस शेयर को बेचते हैं, मान लीजिए उस शेयर का भाव एक सौ पाँच रुपये हो जाता है, तो सीधा सीधा आपको पच्चीस रुपये का प्रॉफिट हो गया। लेकिन आपका बीस रुपये का पहले लॉस था, तो ओवरऑल देखा जाए तो आपको पाँच रुपये का प्रॉफिट हुआ। वहीं अगर हम एग्जांपल के लिए मान लें, अगर अगले फाइनेंशियल ईयर में आपको एक लाख का प्रॉफिट होता है तो आपने सीधा सीधा तरीके से अपना पूरा income tax बचा दिया, आपने पाँच हज़ार रुपये का पूरा income tax बचा दिया।
यहाँ पे मैं एक बात आपको और कहना चाहता हूँ, मान लीजिए अगर आपके पास कोई पोजीशन पड़ी है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपको हो रहा है काफ़ी अच्छा खासा किसी stock में, हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं इस फाइनेंशियल ईयर में आपको एक लाख रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। मान लीजिए कोई पोजीशन आपने ले रखी है, दो तीन साल पहले आपने कोई stock लिया था, आप कहते हैं मैं उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूंगा, अभी नहीं बेचने वाला, अभी बेचने का मेरा कोई भी इरादा नहीं है। मैं आप कहता हूं कि आप इस फाइनेंशियल ईयर में उस stock को बेच दीजिए, आप एक लाख तक का प्रॉफिट अर्न कर लीजिए। एक लाख का प्रॉफिट आप अर्न करेंगे, उस पर तो एक लाख तक तो कोई income tax नहीं है, एक लाख तक तो एग्जेम्प्टेड है, एक लाख के ऊपर ही लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे दस परसेंट का income tax है। तो एक लाख तक का आप प्रॉफिट हर साल थोड़ा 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 करके बुक करते जाइए। अब आप कहेंगे कि वो ये stock बहुत अच्छा है, मुझे इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, अब मैं इसको क्यों बेचूं, मैं लॉन्ग टर्म में जब प्रॉफिट होगा तब बेचूंगा। तो मैं आपको कहता हूँ कि अभी आप इसको बेच दीजिए। मान लीजिए आज आपने बेचा, आप अगले दिन इसको दोबारा ले लीजिए इसको, क्योंकि वैसे भी आप इस stock को तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने ही वाले थे, अभी तो आप बेचने वाले थे ही नहीं इसको। तो इस तरीके से आप अपना टैक्स बचा पाएंगे।
इसी तरीके से आप शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में भी अपना टैक्स बचा सकते हैं। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में पंद्रह परसेंट का income tax है। मान लीजिए कि आपको एक लाख रुपए का प्रॉफिट हो रहा है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में इस साल, यानी कि आपको उस पर पंद्रह परसेंट का income tax पे करना है, यानी कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये का income tax पे करना है उसके अंदर। वहीं अगर आपकी कोई पोजीशन पड़ी है, मान लीजिए आपने कोई शेयर लिया सौ रुपये पे, आज की डेट में वो अस्सी रुपये हो गया, उस शेयर को खरीदे हुए तीन सौ पैंसठ दिन नहीं हुए, एक साल अभी पूरा नहीं हुआ, अगर आप उसको बेच देंगे तो वो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आएगा। मान लीजिए कि सौ रुपये का कोई शेयर है, अगर आप उसको अस्सी रुपये पे बेच देते हैं तो आपका बीस रुपये का लॉस हो गया। यहाँ जैसे मैंने एग्जांपल लिया था कि एक लाख रुपये का आपको प्रॉफिट हो रहा है, मान लीजिए अगर आप उस शेयर को बेच देते हैं जो जिसमें लॉस हो रहा है, आप सौ रुपये का लिया था, अस्सी रुपये का अगर आप बेच देते हैं तो बीस रुपये का लॉस हो गया। मान लीजिए आपका पचास हज़ार रुपये का आपका लॉस हो गया, तो यानी कि यहाँ पे आपको सीधा सीधा अब पचास हज़ार रुपये के ऊपर income tax पे करना पड़ेगा, यानी कि पचास हज़ार के ऊपर पंद्रह परसेंट यानी कि साढ़े सात हज़ार रुपये का income tax पे करना पड़ेगा। वहीं अगर आप उस शेयर को नहीं बेचते तो आपको एक लाख के ऊपर पंद्रह हज़ार रुपये का income tax पे करना पड़ेगा। अब आपको यहाँ करना क्या है, अब आपने जो शेयर बेचा उसको आप अगले दिन दोबारा खरीद लीजिए। आप उसको एक साल तक होल्ड करते हैं, एक साल, एक साल से ज़्यादा होल्ड करते हैं तो अगले फाइनेंशियल ईयर में आप उस टैक्स को बचा लेंगे। एक लाख तक तो कोई टैक्स नहीं है, अगर एक लाख के ऊपर गया तो दस परसेंट का income tax जाएगा, यानी कि यहाँ सीधा सीधा आपने पाँच परसेंट का income tax अगर आपने बचा लिया अपना पूरा पूरा। दूसरा तरीका इसके अंदर income tax बचाने का, आप मल्टीपल अकाउंट खोल सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपने कोई शेयर आज खरीदा, एक साल के बाद आप बेचते हैं तो एक लाख तक तो कोई टैक्स नहीं है। तो अगर आप मल्टीपल अकाउंट खोल लेंगे अपने वाइफ के नाम पे, अपने बच्चों के नाम पे, अपने मम्मी पापा के नाम पे, तो सीधा एक लाख तक आप अपना टैक्स बचा लेंगे। जो दस परसेंट का income tax देना है आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, वो आप सीधा तरीके से बचा लेंगे। मान लीजिए आपको चार लाख रुपए का प्रॉफिट हो रहा है इस साल, एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, तो अगर आपके चार अकाउंट होंगे तो उन सब में एक एक लाख का प्रॉफिट हुआ तो आपने सीधा अपना दस परसेंट का income tax यानी कि तीस परसेंट का income tax बचा लिया। तो इस तरीके से मल्टीपल अकाउंट खोल के आप अपना टैक्स बचा सकते हैं।
यहाँ पे आप एक काम और कर सकते हैं, आप जो पीपीएफ का पैसा है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, उसको भी stock मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए अगस्त का महीना चल रहा है, डेढ़ लाख रुपये आप पीपीएफ में डालने वाले हैं, तो मैं आपको कहता हूँ कि अगर आपको लगता है कि मार्केट अभी काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो गई है, इन फ्यूचर मार्केट काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है, तो आप एक लाख रुपए जो है stock मार्केट में लगा दीजिए, जो पीपीएफ में जो डालने वाले थे आप, क्योंकि इकतीस मार्च की लास्ट डेट होती है, इकतीस मार्च से पहले डालना होता है पीपीएफ में, तो वो पैसा आप मार्केट में डाल दीजिए। मान लीजिए आपको लग रहा है कि कोई stock बहुत ज़्यादा करेक्ट हो गया है, आप यहाँ से ज़्यादा करेक्ट नहीं हो सकता, तो उस पैसे को आप यूज़ कर पाएंगे, आप उस पैसे को मार्केट में लगा दीजिए। अब आप कहेंगे कि पीपीएफ में भी तो पैसा डालना जरूरी है, टैक्स सेविंग भी तो जरूरी है, तो इसके अंदर आपको एक चीज़ होनी जरूरी है, आपके पास लॉन्ग टर्म के लिए कोई पोजीशन पड़ी है, दो तीन साल पहले आपने कोई पोजीशन लेके रखी है, उस पर आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, एक लाख तक का अगर आपको उसको प्रॉफिट हो रहा है, तो आप उसको बेच के वो पैसा आप पीपीएफ में डाल सकते हैं। तो इसमें क्या होगा कि आप पीपीएफ के पैसे को यूज़ कर पाएंगे आसानी से। जैसे एग्जांपल के लिए मैं समझाता हूँ कि कोविड आया था, कोविड के चक्कर में मार्केट क्रैश की थी।
यहाँ पे अगर आप अपना पीपीएफ का पैसा मार्केट में लगा देते और वहीं पे लॉन्ग टर्म की पोजीशन काट देते तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो जाता। अब आप कहेंगे कि हमने चलो पीपीएफ का पैसा तो मार्केट में लगा दिया, मान लीजिए मार्केट नहीं बढ़ी, मार्केट और नीचे आ गई, तो हम क्या करेंगे? तो बैकअप के लिए क्या होगा, लॉन्ग टर्म में जो आपकी पोजीशन पड़ी है, लॉन्ग टर्म जो आपने दो तीन साल पहले लेके रखी है, उसको आप बेच के वो पैसा पीपीएफ में डाल देंगे आप। इससे क्या होगा कि राइट टाइम पे आप अपने पैसे को यूज कर पाएंगे, क्योंकि जो पीपीएफ का पैसा जो आपने मार्केट में लगाया, अगर उस पर आप बेचते हैं तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में जाएगा, उस पर आपको पंद्रह परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। वहीं जो लॉन्ग टर्म की जो पोजीशन पड़ी थी आपकी, जो आपने दो तीन साल पहले लेके रखी थी, आप उसको बेचेंगे, आपका उसको बेचने का इरादा नहीं है, अभी आप कह रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए मैं stock को होल्ड करने वाला हूँ, अगर आप उसको बेच देंगे तो एक लाख पे तो कोई टैक्स नहीं है, एक लाख का बेनिफिट आप उठा पाएंगे। आप यहाँ पे थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए मैं क्या समझा रहा हूँ। ये मैं खुद भी करता हूँ जब मेरे पास लॉन्ग टर्म के लिए कोई पोजीशन पड़ी हो। यहाँ पे जो है आपके दोनों हाथ में लड्डू होंगे। पीपीएफ का पैसा वैसे भी आप मार्केट में इन्वेस्ट तो करने वाले नहीं थे, वो वैसे ही आप पीपीएफ अकाउंट में डालने वाले थे, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए कोई पोजीशन पड़ी होनी जरूरी है। तो यहाँ क्या होगा, एक लाख तक टैक्स भी बचा रहे हैं आप और पीपीएफ का पैसे को भी यूज करके मार्केट से प्रॉफिट कमा रहे हैं।
दोस्तों मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ, आप जो है income tax return regular basis पे टाइम पे आप फाइल कीजिए। अगर आप टाइम पे फाइल करते हैं तो आपको बेनिफिट क्या मिलेगा। मान लीजिए अगर आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, मान लीजिए इस साल आपने काम किया, आपका हो गया नुकसान, भगवान जी ना करे नुकसान हो, अगर हो जाता है तो, तो आप उसको अगले साल उसको सेट ऑफ कर सकते हो, मतलब आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। मान लीजिए इस साल आपका बीस हज़ार रुपये का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे नुकसान हो गया, अगले साल आपका तीस हज़ार का फ़ायदा हुआ शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे, तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। अब आप टैक्स भरोगे तो दस हज़ार रुपये भरोगे, तो आप उसको सेट ऑफ कर सकते हो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन को शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ उसको, ताकि जो मतलब जिसको नॉलेज नहीं है इस चीज़ के बारे में वो भी समझ जाए। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन वो होता है तीन सौ पैंसठ दिन से पहले, थ्री सिक्सटी फाइव डेज से पहले आपने कोई चीज़ को बेच दिया या ख़रीदा या बेचा, वो होता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे। मान लीजिए आपने तीन सौ पैंसठ दिन से पहले, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपने एच बैंक का शेयर खरीदा था, उसके अंदर आपको दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ, तीन सौ पैंसठ दिन से पहले बेच दिया तो उसके अंदर पंद्रह परसेंट का income tax जाएगा आपका, जैसे कि मैंने आपको पहले समझाया। वहीं तीन सौ पैंसठ दिन के बाद भेजा तो उसके अंदर आपका कोई टैक्स नहीं जाएगा, क्योंकि एक लाख तक टैक्स एग्जम्प्टेड है, एक लाख तक कुछ टैक्स नहीं है। अब यहीं पे मैं ये समझाना चाहता हूँ आपको कि आप जो है अपना लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का टैक्स भी बचा सकते हो और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का टैक्स भी बचा सकते हो। अगर आपको लॉस हो गया तो आप लॉस को सेट ऑफ कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो, माइनस कर सकते हो प्रॉफिट को। तो जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया, तीन सौ पैंसठ दिन के बाद बेचा, मतलब एक साल के बाद बेचा आपने, मान लीजिए आज आपने खरीदा, उसको एक साल के बाद आप बेचते हो तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में जाएगा। अब मान लीजिए इस साल आपका डेढ़ लाख का नुकसान हो गया लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, और अगले साल आपका दो लाख का प्रॉफिट हो गया लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में अगले साल, तो यहाँ क्या होगा, एक लाख से एक लाख कट गया, लॉस कट गया आपका, अब आपका पचास हज़ार रुपये बच गया। अब यहाँ पे पचास हज़ार रुपये कोई income tax भरने की आपको जरूरत नहीं, क्योंकि एक लाख तो वैसे भी एग्जम्प्टेड है। तो यहाँ पे आप सीधा सीधा अपना income tax बचा लेंगे। अगर आपको लॉस होता है तो आप रेगुलर बेसिस पे income tax रिटर्न फाइल कीजिए, रिपोर्ट कीजिए सरकार को, बताइए कि मेरा इतना इनकम हुआ, इतना लॉस हुआ। तो इससे एक बेनिफिट आपको क्या मिलेगा कि आप अपने लॉसेस को सेट ऑफ कर सकते हैं, आप जो है अपना टैक्स बचा सकते हैं अगर आप रेगुलर बेसिस पे income tax रिटर्न फाइल करेंगे तो। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप अपने सीए से कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपको बेटर चीज़ें क्लियर कर देंगे, काफ़ी अच्छे से डिटेल में समझा देंगे।
तो दोस्तों ये थे कुछ आसान तरीके कि किस तरीके से stock market में आप अपना income tax बचा सकते हैं। मैं भी इस चीज़ को फॉलो करता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं कुछ कहना चाहता हूँ। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये इन्फॉर्मेशन मिले, जिन लोगों को नहीं मालूम कि stock market में किस तरीके से हम अपने income tax थोड़ा सा स्मार्टनेस दिखा के बचा सकते हैं, उन लोगों को पता चले। आपने तो वीडियो देख लिया, आपको समझ आ गया। मैं चाहता हूँ और लोगों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिले, और लोगों को भी इस चीज़ का फ़ायदा मिले। तो धन्यवाद। अगर आपने वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।